संदेश खाली का जिक्र बंगाल की टीमसी सरकार पर टारगेट जाने कृष्णा नगर की रैली में क्या बोले पीम मोडी इस पर हमारे समवाद्दाता दिली प्यादव की रिपोर्ट पर्धान मंत्री श्री नरेन मोदी ने पच्छिम बंगाल में 15,500 करो रुपिय की विकास पर्योजना का उद्गातन किया है वह नदिया जीले पहुंचे थे इसे एक दिन पहले पर्धान मंत्री मोदी ने इंडियन आयल की लगभर उनत्ती सत्ता सो नब्य करो रुपिय की लागत से विक्षित कच्छे तेल की 518 किलो मीटर लंबी हल्दिया बरोनी पाइप लाइन पर्योजना का उद्गातन किया था मा माती और मानुस सभी टीमसी के कुसल में हो रहे संदेश खाली की बहने इंसाप की गुहार लगा रही है लेकिं टीमसी सरकार ने उनकी एक नहीं सुनी बंगाल में एफ्थित यह है कि आप पुलिस नहीं बलिक अपरादी तय करते हैं कि उन्हें कब सरेंडर करना है कब ग देश खाली का गुनहगार ग्रेफदार हो लेकिन जब यह बंगाल की नारी सक्ती दुर्गा बनकर खरी हो गई और बीजेपी की कार्ज करता हो उनके साथ खरे हो गए तो मजबुरन इस राज सरकार को जुकना परा है यह बात पीमोदी ने कही वो बंगाल के किरिशना नग सहिज आ गया जिससे बंगाल पिछरता चला गया पिछले दस बरसों से सरकार इनफर्चोर पर जोड़ देर रही है बंगाल के रेल इनफर्चोर के लिए पहले से अब दुगुना रकम खर्ट की गई रेल पर योजना बंगाल के विकास में अहम रोल निवाईगी पीम मोद परिया चारों और विश्वास घात का दूसरा नाम बन गई है 3मच के लिए बंगाल का विकास नहीं बलिक भरस्ताचार और परिवाद की पर्था मिक्ति है विस्वास घात अवसरबाद लिए बरस्ताचार परिवाद वाज TMC मंगाल के लोगों को गरिव बनाए रखना चाहती है ताकि उसकी राजनितिक चलती रहे, उसका खेल चलता रहे वेदन करती हूँ कि वो हमें अपने शब्दों से आलोकित करे पसिन मंगाल के राजपाल, सीवी आनद बोजी, मंदरी मंडल के मेरे सहयोगी, शांतन उठाको जी, बंगाल विदान्जपा में नेता विपक्ष, स्वेंद बोदिकारी जी, संसत में मेरे साथी जगनात सरकार जी, राज़ सरकार के मंत्री महदाई, अन्य महानुभाव, देवी और सज़रों, आज, पस्चिम मंगाल के, पस्चिम मंगाल को विख्षित राज़ बनाने के दिशा में, हम एक और कदम उठा रहे हैं, अभी कल ही मैं आरामभाग में बंगाल की सेवा के लिए उपस्चित था, वहां से मैंने कली, साथ हजार करोड रुपिये, सेवन थाउजन करोड रुपीज, इसकी विकास परियोजनाओं का, लोकारपन और सिलान न्यास किया, इनमें रेलवे, पोर्ट, पैट्रुलियम से जुड़ी, कई बड़ी उजनाई थी, और आज एक बार फिर, मुझे करीब, पंदरा हजार करोड रुपिये, फिप्टिन थाउजन करोड रुपीज, उसके विकास कारियों के, लोकारपन और सिलान न्यास का सौफाएगे मेरा है, बिजिली, सड़क, रेल की बहतर सुविदाएं, बंगाल के मेरे भाई बहनों के जीवन को भी आसान बढ़ाएगी, इन विकास कारियों से, प्रच्चिम बंगाल के आर्थिक विकास को गती मिलेगी, इनसे युवाओं के लिए, रोजगार के नए अफसर भी पैदा होंगे, मैं आप सभी को इस अफसर प्रपधाई देता हूँ, शुब कामनाई देता हूँ, साथ्यों आर्थूनिक दोर में, विकास की गाड़ी को अफसर देने के लिए, बिजली बहुत बड़ी ज़र्वत होती है, किसी भी राज के इन्रस्टी हो, आर्थूनिक रेल्स विदाय हो, या आर्थूनिक टेक्नोलोजी से जुड़ी हमारी रोज मारा की जिन्दगी हो, बिजली की किल्लत में, कोई भी राज, कोई भी देश, विकास नहीं कर सकता, इसलिए हमारा प्रयास है, कि पस्टे मंगार, अपनी वर्तमान और भविशे की बिजली जरुवतों को लेकर, आत्म दिर भर बढ़ें, आज, दामोदर घाटी निगम के तहट, रगुनाजपूर थर्मल पावर स्टेशन फेश टू, परियोजना का सिलान्यास, इसी दिशा में, एक बड़ा कदम है, इस परियोजना से, राज में, ज्यारा हजार करोड रुपे से ज़्यादा का निवेश आएगा, इससे राज की उर्जा जिरोते भी पुरी होगी ही, आज पास के शित्रों में, आर्फिक विकास को भी गती मिलेगी, आज इस थर्मल प्राण के सिलान्यास के साथ ही, मैंने, मेजिया थर्मल पावर स्टेशन के, एपजीरी सिस्टिम का उद्धारण किया है, एपजीरी सिस्टिम परियावरण को लेकर भारत की गंबीरता का प्रतीक है, इसे इस इस इलाके में प्रादूशन को कम करने में बहुत बड़ी मदद मिलेगी, साथियो, प्रश्चिम मंगाल हमारे देश के लिए, देश के कई लाज्यों के लिए, पूर्वी द्वार का काम करता है, पूरब में इस द्वार से प्रगती की अपार संधावनाव का प्रवेश हो सकता है, इसलिए हमारी सरकार प्रश्चिम मंगाल में रोडवेश, रेलवेश, एरवेश और वोर्टरवेश की आधुनी कनेक्टिविटी के लिए काम कर रही है, आज भी मैंने फरका से राइगन्ज के बीच नेशनल हाइवेश ट्वैल का उद्गाटन किया है, एनेच बारा का उद्गाटन किया है, इसमें करीब दो हजार करोड रुपी है, तू थाउजन करोड रुपी खर्च किये गए हैं, इस हाइवे से बंगाल के लोगों के लिए यात्रा की रफ्तार बढ़ेगी, फरका से राइगन तक का जो पुरा सफ़र है, वो चार गंटे से घटकर आधा हो जाएगा, साथ ही इससे कालियाचक, सुजापूर, मालदार ताउन, आधी शहरी इलाकों में याता यात्री स्थिती भी सुद्रेगी, जब परिवहन की रफ्तार बढ़ेगी, तो आउटियों की गतिविध्यां भी तेज होगी, इसी इलाके के किसानों को भी फाइदा पहुचेगा, साथियों, इंफ्रास्ट्रक्चर के द्रस्टिकों से रेल पच्चिम बंगाल के गवरव शाली प्याद का हिस्था है, लेकिन इतिहास की जो बढ़त बंगाल को हासिल थी, आज़ादी के बाद उसे सही डंग से आगे नहीं बढ़ाये गया, यही कारण है कि तमाम संभावनाओं के बावजुद बंगाल पीछे चुटा गया, पिछले दस वरसों में हमने उस खाई को पाटने के लिए यहां के रेल इंफ्रस्ट्रेक्टर पर बहुत जोर दिया है, आज हमारी सरकार बंगाल के रेल इंफ्रस्ट्रेक्टर के लिए पहले के मिकाबले दो गुने से भी जानदा रुपये खर्च कर रही है, आज भी मैं यहां एक साथ भारत सरकार की चार चार रेल परियोजनाओं को बंगाल को समर्पित कर रहा हूँ, यह सभी विकास कारिय आधुनिक और विक्सित मंगाल के हमारे सप्रों को पूरा करने में अहम भूमिका निभाएंगे, मैं इस समारों में और अधिक आपका समय लेना नहीं चाहता हूँ, क्योंकि बहार दस मिर्ट की दूरी पर ही विशाल मात्रा में बंगाल की जनता जनारण इस कारिकम में सरीख होने के लिए बैठी हुई है, वो मेरा इंतजार कर रही है, और मैं भी वहाँ खुले मन से जम करके बहुत कुछ कहना भी चाहता हूँ, और इसलिए अच्छा होगा कि मैं साही बाते वहीं पर बताऊं, यहां के लिए बत इतना काफी है, एक बार फिर आप सभी को इन परियोजनाओं के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, जन्यवाजी, यहां को जङुति斯, यहां परियोजनाओंके लिए के लिकी से यहाँ को बढ़ाँ 그렇지 produkt, इस चाहँ को देघे हाँ, यहां को बहुत बढ़ाई inspire, गजयों अहांके बहुते होगा आप मैंजी, झाल झाल